हेलो फ्रेंड्स, मेरे palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे सैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीजें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूंगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूं, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊंगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपको बताना चाहूंगा, यह जो नंबर आपको आपकी स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है यह मेरा व्हाट्सएप नंबर है। अगर आप भी अपने हाथ की वीडियो बनवाना चाहते हैं या फ़ोन कंसल्टेशन लेना चाहते हैं तो आप हमें व्हाट्सएप के ज़रिए, सिग्नल के ज़रिए या फिर टेलीग्राम के ज़रिए मैसेज सेंड कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी जो हथेली है हल्की सी लंबाई लिए हुए एक रेक्टेंगल टाइप की शेप यहाँ पर इंडिकेट करती हुई, जो इंडिकेट करती है काफ़ी हार्डवर्किंग और एनालिटिक टाइप की पर्सनैलिटी को। और अगर इनकी फिंगर्स को चेक किया जाए तो आप यहाँ पर देखेंगे फिंगर्स काफ़ी थिक हैं, बहुत ही अच्छी लंबाई में इनकी फिंगर्स नज़र आ रही हैं। सभी फिंगर्स के ऊपर आपको सीधी खड़ी रेखाएं बिल्कुल क्लियरली नजर आएंगी, कुछ इस तरह की रेखाएं जो आपको लगभग इनकी सभी फिंगर के लोअर और मिडल फैलेंजेस के ऊपर नजर आएंगी। ऐसी रेखाओं का होना काफी अच्छा माना जाता है। ऐसी रेखाएं होने से नेटिव बहुत ही मिलनसार स्वभाव का होता है, दूसरों के साथ बहुत अच्छे से तहजीब से पेश आने वाली नेचर ऐसे व्यक्ति की देखी जा सकती है। अगर हम लंबाई की बात करें तो आप यहाँ पर देखेंगे इनकी जो शनि फिंगर है बहुत ही अच्छी लेंथ में है। शनि फिंगर का अच्छी लंबाई में होना इंडिकेट करता है कि नेटिव बहुत ही मेहनती नेचर का होगा। यह वाली फिंगर मध्यमा शनि फिंगर कहलाती है। यह फिंगर अगर लंबी हो, अच्छी थिकनेस में हो, तो ऐसे व्यक्ति डिसिप्लिन्ड होते हैं और साथ ही साथ काफी मेहनती भी होते हैं। अगर हम देखें इनकी सूर्य फिंगर को, यह जो फिंगर है सूर्य की फिंगर कहलाती है। यह फिंगर जितनी अच्छी लंबाई में हो उतना बेहतर सोशल सर्कल व्यक्ति का बनता है। ऐसे व्यक्ति की पहचान काफी लोगों से हो जाती है। काफी क्रिएटिव टाइप की पर्सनैलिटी ऐसे व्यक्ति की रहती है जिनकी सूर्य फिंगर लंबी हो। काफी अच्छी आर्टिस्टिक और क्रिएटिव क्वालिटीज इनके भीतर रहती हैं। इस फिंगर का ज्यादा लंबाई में होना नेटिव को रिस्क टेकर भी बनाता है। यहां पर आप देख सकते हैं अगर हम इनकी सूर्य फिंगर को इनकी गुरु फिंगर के साथ कंपेयर करते हैं तो इनकी जो सूर्य फिंगर है ज्यादा लेंथ में नजर आ रही है। सूर्य फिंगर का अच्छी लेंथ में होना नेटिव को रिस्क टेकर बनाता है। ऐसे व्यक्ति जीवन में कई बार जल्दबाजी में डिसीजन ले बैठते हैं और कई बार लाइफ में रिस्क ले बैठते हैं और रिस्क लेने से बिल्कुल भी नहीं घबराते, और जिस वजह से इन्हें जीवन में कई बार लॉसेस का सामना भी उठाना पड़ता है। ओवरऑल इस फिंगर का अच्छी लंबाई में होना नेटिव को काफी अच्छा सोशल सर्कल जरूर देता है। अगर हम देखें इनकी इंडेक्स फिंगर को तो यह मीडियम साइज फिंगर फिंगर है। यहाँ पर सूर्य फिंगर के मुकाबले अगर हम कंपेयर करें तो थोड़ी शॉर्ट नजर आ रही है, हल्का सा लो सेट होती हुई भी।
जिस वजह से नेटिव को प्रवास करना पड़ सकता है अपने कंट्री से, अपने बर्थ बर्थ प्लेस से दूर जाकर किसी और प्लेस पर बसने की संभावनाएँ बढ़ जाती हैं। थोड़ी लीडरशिप क्वालिटीज में कमी रह सकती है, लेकिन यहाँ पर अगर आप देखोगे तो यह फिंगर काफी थिक है और बिल्कुल स्ट्रेट है, जिस वजह से स्पिरिचुअलिटी ऐसे व्यक्ति की काफी अधिक होती है। ऐसे व्यक्ति धर्म कर्म के काम करने वाले होते हैं और काफी स्पिरिचुअल माइंडेड होते हैं। अगर हम देखें इनकी सबसे छोटी फिंगर को, मरकरी फिंगर को, तो आप यहाँ पर देखेंगे मरकरी फिंगर बहुत ही अच्छी लंबाई में है। यहाँ पर यह फिंगर इनके सूर्य फिंगर के टॉप फैलेंज तक पहुँचती हुई। इस तरह की मरकरी फिंगर का होना इंडिकेट करता है कि नेटिव के कम्युनिकेशन स्किल्स बहुत ही बेहतर रहेंगे। ऐसे व्यक्ति का बिजनेस एक्यूमेन भी स्ट्रांग रहता है। ऐसे व्यक्ति बिजनेस के जरिए भी अच्छा धन कमा सकते हैं अपने जीवन में और अपने कम्युनिकेशन स्किल्स की वजह से लाइफ में काफी अच्छी प्रोग्रेस पाते हैं। थोड़े विटी टाइप की पर्सनैलिटी ऐसे व्यक्ति की रहती है। ओवरऑल मरकरी यहाँ पर इन्हें काफी अच्छे रिजल्ट देता हुआ नजर आ रहा है। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं इनके सभी माउंट्स को, उसके बाद हम चेक करेंगे इनकी सभी रेखाओं को भी। तो यहाँ पर अगर मैं एक लाइन ड्रॉ करता हूं तो कुछ इस तरह की एक रेखा आपको बनती हुई सामने नजर आएगी, जिसमें आप देख सकते हैं इनका जो सूर्य पर्वत है और इनका जो शनि पर्वत है ये दोनों हाई सेट हैं। मरकरी का एरिया यहाँ से हल्का सा लो सेट होता हुआ, और अगर हम देखें इनका बृहस्पति माउंट भी हल्का सा लो सेट होता हुआ। बृहस्पति माउंट का लो सेट होना नेटिव को फैमिली से मिलने वाले सुखों में नेटिव के कमी लाता है और कई बार अपने घर से या अपने बर्थ प्लेस से दूर ऐसे व्यक्ति को रहना पड़ता है। और अगर हम बात करें इनके मरकरी की, तो मरकरी माउंट का लो सेट होना नेटिव को कई बार थोड़ी शाई नेचर यानी शर्मीला स्वभाव भी देता है, लेकिन उसकी संभावना यहाँ पर इसलिए कम हो जाती है क्योंकि इनकी मरकरी फिंगर बहुत अच्छी लंबाई में है। मरकरी रेखा अगर हम इनके हाथ में देखें वो भी काफी अच्छे से यहाँ पर मौजूद है। मरकरी लाइन का होना नेटिव के स्ट्रॉन्ग बिजनेस एक्यूमेन को दर्शाता है। आप देख सकते हैं यहाँ पर यह रेखा आपको कुछ इस तरह से नजर आएगी। थोड़ी ओवरलैपिंग जरूर है इस रेखा में, लेकिन काफी स्ट्रॉन्ग लाइन है। एक काफी अच्छा बिजनेस एक्यूमेन इनके भीतर रहने वाला है। अगर हम बात करें इनके सूर्य पर्वत की, तो आप यहाँ पर देखेंगे सूर्य पर्वत का जो एरिया है हल्का सा दबता हुआ नजर आ रहा है, जिस वजह से नेटिव को यश मिलने में कमी महसूस होती है। यह जो एरिया होता है सूर्य का एरिया कहलाता है। अगर यह पर्वत दब रहा हो तो इसकी वजह से नेटिव दूसरों के लिए कितने भी काम कर ले, कितने भी अच्छाई के भलाई के काम दूसरों के लिए करता रहे, बदले में कोई रिवार्ड, कोई एप्रिसिएशन नेटिव को नहीं मिल पाती। लेकिन यहाँ पर आप देखेंगे काफी सारी खड़ी रेखाएं भी हैं, जिस वजह से लेटर एज में चलकर इनका काफी लाभ मिलेगा। ऐसे व्यक्ति की क्रिएटिविटीज की वजह से नेटिव को समाज में काफी अच्छी पहचान मिलती है। लेकिन यहाँ पर ज्यादा रेखाएं होने से फोकस में भी कमी रहती है। ऐसा व्यक्ति मल्टीटास्किंग होता है, किसी एक काम के ऊपर, एक विषय के ऊपर पूरी तरह से फोकस नहीं कर पाता। लाइफ में कई बार अपने काम चेंज करता है, ऐसे व्यक्ति के इंटरेस्ट भी चेंज होते रहते हैं। बात करते हैं इनके शनि पर्वत की।
आप देख सकते हैं शनि माउंट भले ही यहाँ पर उभरा हुआ है, शनि रेखा यहाँ पर मौजूद है इस एरिया में। शनि एरिया के ऊपर आपको इस तरह से एक फ्लैग जैसा सिंबल बनता हुआ भी नजर आएगा। इस तरह का पॉजिटिव चिन्ह अगर शनि पर्वत के ऊपर बन रहा हो तो नेटिव की कल्ट चीजों में काफी रुचि रहती है। जैसे आप यहाँ पर देखेंगे इनकी हथेली में आपको एक क्रॉस का साइन बनता हुआ भी नजर आएगा। यहाँ पर एक फ्लैग का चिन्ह बनता हुआ नजर आ रहा है। ऐसे चिन्ह अगर बन रहे हो तो नेटिव की ऑकल्ट साइंसेस में रुचि रहती है। ऑकल्ट साइंसेस जैसे यह एस्ट्रोलॉजी है, palmistry है, वास्तु है, ऐसी बहुत सारी विद्याएं हैं जिनके अंदर नेटिव का पूर्वाभास काफी अच्छा होता है। आने वाली घटनाओं का ऐसे नेटिव को पहले से ही आभास हो जाता है जिनके हाथ पर ऐसे चिन्ह मौजूद हों। ऐसे नेटिव की सिक्स सेंस बहुत अच्छी होती है, आने वाली घटनाओं का पूर्वाभास बहुत अच्छे से होता है। और अगर हम इनके गुरु पर्वत की बात करें तो आप यहाँ पर देखेंगे गुरु पर्वत का जो एरिया है उभरा हुआ है, भले ही यह माउंट हल्का सा लो सेट नजर आ रहा है, लेकिन इस माउंट के ऊपर आपको नीचे से ऊपर की तरफ चलने वाली रेखाएं नजर आएंगी। कुछ इस तरह की रेखाएं जिन्हें हम प्रोग्रेस की लाइंस कहते हैं। ऐसी रेखाएं होने से नेटिव अपने जीवन में काफी अच्छी तरक्की कर पाने में कामयाब जरूर होता है। अगर हम यहाँ पर देखें तो आपको एक इस एरिया के ऊपर भी क्रॉस का साइन बनता हुआ नजर आएगा। बृहस्पति यानी गुरु पर्वत के ऊपर क्रॉस का चिन्ह बनना इंडिकेट करता है कि नेटिव की नॉलेज और विजडम बहुत अच्छी होगी। ऐसे व्यक्ति अगर शिक्षा के क्षेत्र में, एजुकेशन के क्षेत्र में कुछ काम करते हैं तो उसमें बहुत अच्छा लाभ कमा सकते हैं। ऐसे नेटिव दूसरों को शिक्षित कर सकते हैं, दूसरों को रास्ता दिखा सकते हैं। एक बहुत अच्छे गुरु की तरह ऐसा व्यक्ति काम कर सकता है जिनके इस पर्वत के ऊपर, गुरु पर्वत के ऊपर ऐसा क्रॉस का चिन्ह बनता हो। बात करते हैं इनकी लाइन ऑफ हार्ट की, तो आप यहां पर देखेंगे इनकी जो हार्ट लाइन है कुछ इस तरह से आपको नजर आएगी। इसमें से एक रेखा निकलकर इस तरह से एक वी सिंबल बनाती हुई नजर आ रही है। इस तरह का चिन्ह जिन लोगों की हथेली पर बनता है ऐसे व्यक्ति जीवन में बहुत अच्छी तरक्की करते हैं। लेकिन अगर ऐसा नेटिव गलत रास्ते पर चलकर बेईमानी से धन कमाने की कोशिश करे तब जीवन में बड़ी दिक्कतें ऐसे व्यक्ति को हो सकती हैं। और इसी रेखा पर आपको नजर आएंगी छोटी-छोटी काफी सारी ब्रांचेस, इस तरह की डाउनवर्ड चलने वाली ब्रांचेस, जिनकी वजह से नेटिव को ब्लड प्रेशर जैसी प्रॉब्लम का सामना करना पड़ सकता है, हार्ट से रिलेटेड दिक्कतें, लेटर एज में चलकर परेशानियां, खास तौर पर 60 की एज के बाद ऐसे व्यक्ति की दिक्कतें बढ़ सकती हैं जिनकी हृदय रेखा पर ऐसी बारीक रेखाएं मौजूद हों। अगर हम बात करें इनकी लाइन ऑफ माइंड की, तो आप यहां पर देखेंगे माइंड लाइन काफी अच्छी लंबाई में है। माइंड लाइन लास्ट में चलकर हल्का सा एक बाइफोर्क बनाती हुई भी नजर आ रही है।
आप देख सकते हैं यहाँ से कुछ इस तरह की रेखा इनकी हथेली में, यह रेखा आगे चलकर इस एरिया में आपको ऐसे एक फोर्क बनाती नजर आएगी। ऐसा फोर्क जिनकी हथेली पर होता है, ऐसे व्यक्ति का माइंड काफी शार्प रहता है, काफी अच्छी क्रिएटिविटी इनके भीतर रहती है, कुछ ना कुछ लिखने की क्षमता इनके भीतर रह सकती है। अगर ऐसा व्यक्ति अपनी हॉबीज को, अपनी क्रिएटिविटी को चैनलाइज कर लेता है तो काफी अच्छा राइटर या आर्टिस्ट बन सकता है। ओवरऑल इस रेखा का झुका हुआ होना इस तरह से इंडिकेट करता है कि नेटिव को थोड़ा स्ट्रेस या तनाव भी रह सकता है, क्योंकि ऐसे व्यक्ति की इमेजिनेट करने की पावर बहुत अधिक रहती है। इनकी माइंड लाइन एक दो जगह से कटती हुई, लाइफ लाइन भी इस तरह से स्ट्रेस लाइन से कटती हुई, जिसकी वजह से जीवन में स्ट्रेसेस रहते हैं, तनाव रहता है, क्योंकि यह रेखा आप देखेंगे मिडिल एज 40 की एज के बाद करती हुई, 40 से लेकर 50 की एज के बीच में इस तरह से कटना जीवन रेखा का और माइंड लाइन का नेटिव को काफी सारे तनाव और स्ट्रेस देता है। बात करते हैं इनकी लाइन ऑफ लाइफ की, तो आप यहां पर देखेंगे इनकी जो लाइफ लाइन है काफी अच्छी लंबाई में नजर आ रही है। लाइफ लाइन का अच्छी लंबाई में होना इंडिकेट करता है कि नेटिव की जो एज है वो लंबी रहने वाली है। आप देख सकते हैं इनकी लाइफ लाइन को इस एरिया से शुरू होती हुई यह रेखा लगभग आपको यहां तक पहुंचती हुई, उसके बाद भी एक ब्रांच यहां से नीचे की तरफ अंदर की तरफ चलती हुई। इस तरह की लंबी लाइफ लाइन का होना नेटिव की लंबी एज को इंडिकेट करता है। इस तरह की रेखा लगभग 80 यानी 80 से ऊपर की एज को दर्शाती है। अगर हम देखें इनके शुक्र पर्वत को तो वीनस का एरिया आपको यहाँ पर काफी उभरा हुआ नजर आएगा। वीनस माउंट का उभरा हुआ होना इंडिकेट करता है कि नेटिव के जीवन में हर तरह की लग्जरीज रहेंगी, हर तरह की सुख सुविधाएं ऐसा व्यक्ति अपने जीवन में एंजॉय करता है। लेकिन इस एरिया के ऊपर ऐसी बारीक रेखाओं का होना, जैसे आप देख सकते हैं काफी सारी ऐसी बारीक रेखाएं जिन्हें हम वरी लाइंस कहते हैं, वो यहाँ पर मौजूद हैं। इनकी वजह से नेटिव को मैरिड लाइफ से लेकर फैमिली लाइफ में दिक्कतें और इंस्टेबिलिटी का सामना भी इन रेखाओं की वजह से करना पड़ सकता है। ऐसी रेखाएं होने से परिवार की तरफ से कुछ ना कुछ चिंताएं व्यक्ति को परेशानियां देती हैं। अगर हम इनके चंद्र पर्वत की बात करें तो आप यहाँ पर देखेंगे इनका जो मून का एरिया है काफी अच्छा नजर आ रहा है। मून माउंट के ऊपर हमें बहुत ज्यादा नेगेटिव रेखाएं नजर नहीं आ रही, इस वजह से मेंटल स्टेबिलिटी के लिए इस चीज को अच्छा माना जाता है। लेकिन जब भी मस्तिष्क रेखा कट रही हो या इस तरह से झुकी हुई हो तो यही रेखा काफी होती है व्यक्ति को जीवन में तनाव और स्ट्रेस देने के लिए। तो दोस्तों ये कुछ एनालिसिस थे इनके हैंड के बारे में। मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो के थ्रू दे पाऊं, लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिन्ह या सवाल रह जाता है तो इनसे रिक्वेस्ट है कि अगर इनका कोई क्वेश्चन पेंडिंग है तो मुझे व्हाट्सएप पर मैसेज करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।